नमस्कार दोस्तों, मैं भाषा और आप देख रहे हैं मेरे साथ न्यूज़ क्लिक पर खोज खबर कार्यक्रम। Mission 2024, operation lotus, operation ED, CBI के साथ साथ महाराष्ट्र की राजनीति का एक चक्र पूरा होता दिखाई दे रहा है। 2019 से 2023 के बीच यानी चार साल में तीन बार उप मुख्यमंत्री बने अजीत पवार गिरगिट की तरह रंग बदलने, पाला बदलने वाले नेताओं में अव्वल नंबर पर आ चुके हैं। सवाल यह पूछा जा रहा है कि अब किस राज्य में चलेगा ऑपरेशन लोटस? बिहार, पश्चिम बंगाल या यूँ मानिए कर्नाटक से भी कुमार स्वामी आवाज उठा रहे हैं कि यहाँ पर भी कोई गुल खिल सकता है। भक्तगणों और चाटुकार एंकरों ने बीजेपी आईटी सेल को मात देते हुए आगे का ब्लूप्रिंट शेयर करना शुरू कर दिया है। वाकई जय हो भारत के लोकतंत्र की। महाराष्ट्र में जो घटनाक्रम हुआ और उस घटनाक्रम के अंत में जिस तरह से भारत माता की जय के जयकारे लगे, उसने एक बात साफ कर दी है कि भारत माता और लोकतंत्र की यह गति, उसके बीच का जो भारतीय जनता पार्टी कनेक्शन जोड़ रही है, वह कितना सॉलिड है। देखिए ना, महाराष्ट्र में महाराष्ट्र की जो शान होती थी, वहां की राजनीति जिन दो बड़े ध्रुवों पे चलती थी, चाहे वो शिवसेना हो या एनसीपी, उन दोनों मजबूत दलों को समेट दिया है भारतीय जनता पार्टी के इस ऑपरेशन लोटस ने। और इस तरह से सबसे अहम और जरूरी काम को उसने अंजाम दिया। दिक्कत यह है कि महाराष्ट्र को लेकर जितनी भी विवेचना हो रही है उसमें यह एंगल गायब है कि यह किस तरह से ऑपरेशन 2024 है। 2024 के लिए महाराष्ट्र कितना अहम है, यह समझना हमें और आपको बेहद जरूरी है। और उसके लिए देखिए यह नक्शा, यह नक्शा बता रहा है कि भारत के जो तमाम राज्य हैं उसमें उत्तर प्रदेश से सबसे अधिक सीटें आती हैं लोकसभा की, 80, और उसके बाद 48 सीटें महाराष्ट्र से आती हैं। शायद अब आपको समझ आएगा कि वहां पर एकनाथ शिंदे के नेतृत्व में और देवेंद्र फडणवीस को उप मुख्यमंत्री बनाकर भारतीय जनता पार्टी जो आराम से सरकार चला रही थी, आखिर उसे ऑपरेशन लोटस दोबारा तिबारा क्यों करना पड़ा? क्यों अजीत पवार को अपने साथ लाने के लिए ये सारे समीकरण करने पड़े?
उन तमाम उनके हिसाब से भ्रष्टाचार में लिप्त नेताओं को अपने साथ शामिल करना पड़ा। वजह क्या? वजह ठोस है। लोकसभा 2024 और महाराष्ट्र की 48 सीटें, 48 सीट, और इसके बाद नंबर आता है पश्चिम बंगाल का, जहां से 42 सीटें हैं। यानी अब आपको समझ आ रहा है कि भारतीय जनता पार्टी का आईटी सेल और उससे आगे बढ़कर जो तमाम चाटुकार, एंकर सोशल मीडिया पर, ट्वीट पर, अपने प्रोग्राम्स में लगातार बता रहे हैं कि यह विपक्षी दलों का जो गठबंधन बना था उसकी क्रैश लैंडिंग हो गई है। दरअसल हकीकत यह है कि पूरी सुनियोजित रणनीति के तहत भारतीय जनता पार्टी ने इसे सुनिश्चित करने का काम किया है कि 2024 में महाराष्ट्र की जो 48 सीटें हैं उनमें उसे बहुमत मिले, अधिकांश सीटें उसकी झोली में जाएं। इसी तैयारी के तहत इस बार यह ऑपरेशन लोटस किया गया। और इसमें खास बात और देखने की है कि अजीत पवार जो सबसे बड़ा चेहरा बनकर उठे हैं क्षेत्रीय दलों के हिसाब से कि किस तरह से डीलिंग हो सकती है, किस तरह से लोकतंत्र में जनादेश की जो चोरी होती है और जनादेश की चोरी किस तरह से वैधानिक चोरी में तब्दील की जाती है, महाराष्ट्र का यह पूरा वाकया अपने आप में बता रहा है और लंबे समय तक लोगों को याद रहेगा कि आखिर महाराष्ट्र की जनता ने जिस एनसीपी को वोट दिया था वह एनसीपी किस तरह से उठकर चली गई भारतीय जनता पार्टी के पास सरकार में शिरकत करने के लिए। दरअसल यह समझना बहुत जरूरी है कि 2024 में वापस सत्ता में आने के लिए भारतीय जनता पार्टी किस तरह से राजनीति का यह रूप खेल रही है, ऑपरेशन लोटस यानी क्या। वैसे राजनीतिक तौर पे देखिए तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और गृह मंत्री अमित शाह ने तीन चार चीजें इतिहास में अपने नाम पर मानो पेटेंट ही करा ली हैं और ये ऐसे पेटेंट हैं जिसमें उनके साथ कंपटीशन करते हुए कोई नजर ही नहीं आ रहा। सबसे पहला पेटेंट, भारतीय जनता पार्टी सबसे बड़ी राजनीतिक वॉशिंग मशीन है। ऐसी वॉशिंग मशीन जिसकी महिमा ही अपरंपार है। इस वॉशिंग मशीन में विपक्षी नेताओं को डालने के लिए तमाम जांच एजेंसियां दिन रात तत्पर रहती हैं।
और महाराष्ट्र महाराष्ट्र इसका जीता जागता उदाहरण है। इससे पहले हमने ये सारा का सारा खेल इसी तरह से गोवा में देखा, कर्नाटक में हम देख चुके हैं, मध्य प्रदेश में हम देख चुके हैं, छत्तीसगढ़ और खास तौर से झारखंड में इस तरह की एक्सरसाइज होते होते, सफल होते होते रह गई थी। लेकिन महाराष्ट्र की तो महिमा ही कुछ और है। महाराष्ट्र में अजीत पवार सहित तमाम नौ लोग जो इस समय सरकार में शामिल हुए हैं, उन पर भ्रष्टाचार के जो आरोप हैं वह बहुत ध्यान से देखिए। आइए मिलिए महाराष्ट्र के नए उप मुख्यमंत्री अजीत पवार जी से, जिनके बारे में खुद देवेंद्र फडणवीस ने 2014 में कहा था कि वे अगर सत्ता में आए, यानी अगर फडणवीस सत्ता में आए, भाजपा सत्ता में आई, तो ये जेल की चक्की पीसिंग पीसिंग और पीसिंग करेंगे।
घोटाळ्यामध्ये अजितदादांची अवस्था आम्ही काय करणार? आमचे नाथाभाऊ खडसेंच्या भाषेत सांगायचं झालं तर आमचं सरकार आल्यानंतर अजितदादा चक्की पिसिंग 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 अँड पिसिंग. ची अवस्था आम्ही काय करणार? आमचे नाथाभाऊ खडसेंच्या भाषेत सांगायचं झालं तर आमचं सरकार आल्यानंतर अजितदादा चक्की पिसिंग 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 अँड पिसिंग.
ये हैं अजीत पवार, महाराष्ट्र की राजनीति के सबसे बड़े चेहरे इस समय के, जो अभी तक पाँच बार महाराष्ट्र के उप मुख्यमंत्री बन चुके हैं। अजीत पवार और उनकी कंपनी पर भ्रष्टाचार का मामला चल रहा है। ईडी ने महाराष्ट्र राज्य सहकारी बैंक एमएससीबी के खिलाफ एक आरोप पत्र दायर कर रखा है। ईडी ने ये केस 2021 में ही दर्ज किया था। इसमें अजीत पवार और उनकी पत्नी का सूत्रों के हिसाब से चार्जशीट में नाम नहीं है, लेकिन ईडी ने जिस कंपनी पर शिकंजा कसा है वह अजीत पवार और उनकी पत्नी उसमें शामिल हैं, स्पार्कलिंग साइल्स प्राइवेट लिमिटेड। इसके साथ ही साथ शुगर मिल घोटाले में भी इनका नाम है और ईडी के हिसाब से तकरीबन सत्तर हजार करोड़ रुपए का पूरा मामला है, जिसमें संपत्ति भी अटैच की गई है। आइए मिलिए छगन भुजबल से। शरद पवार के बेहद करीबी रहे छगन भुजबल, इनकी गिरफ्तारी हुई थी भ्रष्टाचार के मामले में। इन्हें ईडी ने गिरफ्तार किया था और इनके ऊपर मनी लॉन्ड्रिंग का मामला था। इनके ऊपर 100 करोड़ से अधिक का तीन प्रोजेक्ट्स में घोटाला करने का आरोप था। और तो और एसीबी ने मुंबई यूनिवर्सिटी करप्शन केस में भी इनके खिलाफ मामला दर्ज किया था। ये हैं अदिति टाटकारे।
इनके पिता सुनील टाटकारे, जिनका नाम इरिगेशन यानी वही सिंचाई घोटाले में आया था और चार्जशीट 2017 में एसीबी ने की थी। ये हैं प्रफुल्ल पटेल। यह सरकार में शामिल नहीं हुए, लेकिन जिस तरह से तख्ता पलट हुआ है और एनसीपी इधर से उधर गई है, इसके मास्टरमाइंड बताए जाते हैं प्रफुल्ल पटेल। इनके खिलाफ ईडी ने 2019 में मामला दर्ज किया था और लगातार दबिश तेज हो रही थी। इनके ऊपर हाउसिंग सोसाइटी वाला घोटाला है और साथ ही साथ अनगिनत घोटालों में इनका नाम प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष तौर पर लिया जा रहा था। और ये हैं हसन मुशरिफ, जो इस समय शामिल हुए हैं भारतीय जनता पार्टी के नेतृत्व में चल रही सरकार में। इनके खिलाफ हाल में ही शुगर फैक्ट्री में घोटाले को लेकर ईडी ने अपनी दबिश तेज की थी और यह कयास लगाए जा रहे थे कि इनकी गिरफ्तारी किसी समय भी हो सकती है। गिरफ्तारी से बचते हुए ये सीधे मंत्रिमंडल में शामिल होते हैं। इस तरह से आपने देखा कि भाजपा की वॉशिंग मशीन में धुलने के बाद ये सारे भ्रष्टाचार और इस तरह के अनगिनत भ्रष्टाचार और भ्रष्टाचार से घिरे आरोपी भ्रष्टाचार की वैतरणी पार कर जाते हैं, राजनीति में साफ सुथरे हो जाते हैं और सारे मामले एक साथ ही एक झटके में बंद हो जाते हैं या फिर ठंडे बस्ते में चले जाते हैं। चाहे मामला पश्चिम बंगाल के शुभेंदु अधिकारी का हो या फिर महाराष्ट्र के इन तमाम नेताओं का जो भारतीय जनता पार्टी की गोद में गए। यह वाकई अपने आप में ऐतिहासिक है कि किस तरह से तमाम जांच एजेंसियां काम करती हैं चाबी भरने वाले खिलौने की तरह। यानी इधर से केंद्र सरकार यानी मोदी सरकार ने चाबी भरी और कहा कि यह विपक्षी दल, इस विपक्षी दल का यह नेता, उसे निशाने पर लेना है। सारी जांच एजेंसियां दिन रात उस पर काम करती हैं। कई मामलों में देश की राजधानी दिल्ली में हमने देखा कि दो विपक्ष के नेता जेल में हैं, उप मुख्यमंत्री मनीष सिसोदिया और वित्त मंत्री सत्येंद्र जैन। इस तरह के अनगिनत मामले हैं। लेकिन देखिए कि जहां पर नेता तैयार हो जाते हैं इस वॉशिंग मशीन में प्रवेश करने के लिए, वैसे ही चाबी बंद और इन जांच एजेंसियों का काम बंद, यानी क्लीन चिट घोषित और अघोषित। इसके लिए निश्चित तौर पर मोदी राज को साधुवाद तो बनता ही है। इस तरह से बिना कुछ भी बदले, ना कानून बदला ना संविधान बदला, लेकिन देखिए काम करने का तरीका बिल्कुल बदल गया। भाजपा में शामिल होने वाला तमाम हर नेता जिसके ऊपर भ्रष्टाचार का कितना बड़ा ही आरोप क्यों ना हो, जैसे ही वो यहां प्रवेश करता है सारे आरोप धुल जाते हैं। इसके साथ साथ एक और अहम बात, 2014 में भ्रष्टाचार से मुक्ति के नाम पर ही सत्ता में मोदी जी आए थे और तब से लेकर अब तक अगर ध्यान से उनके भाषण सुनिए तो भ्रष्टाचार, भ्रष्टाचार और भ्रष्टाचार ही उनके निशाने पर है। जिस तरह से भ्रष्टाचारी के खिलाफ मोदी जी, मोदी जी की सरकार मोर्चा खोलती है कि वह अंततः भाजपा का ही हो जाता है। इसी क्रम में यह वीडियो भी, उनका भाषण जो भोपाल में 27 जून को उन्होंने दिया, वह ध्यान से सुनने की जरूरत है।
अगर मैं एनसीपी की बात करूं तो एनसीपी पर भी करीब करीब सत्तर हजार करोड़ रुपए के घोटालों का आरोप है। महाराष्ट्र स्टेट कोऑपरेटिव बैंक घोटाला, महाराष्ट्र सिंचाई घोटाला, अवैध खनन घोटाला, इनकी लिस्ट भी बहुत लंबी है।
याद रहे, ये तीनों घोटाले सीधे-सीधे जुड़े हुए हैं अजीत पवार जी से, और यही अजीत पवार इस समय भारतीय जनता पार्टी के सबसे बड़े चेहरे के तौर पर उभरे हैं। एनसीपी का खात्मा, इन घोटालों का जिक्र, यानी महिमा अपरंपार है। महाराष्ट्र में जिस तरह से एनसीपी अपनी जमीन, अपने विधायकों को खो चुकी है, उसने एक बहुत अहम सवाल उठाया है और यह सवाल सीधे-सीधे एनसीपी सुप्रीमो शरद पवार को संबोधित करता है कि क्या शरद पवार को पता ही नहीं चला कि उनके 30 से 40 विधायक इधर से उधर चले गए। ये वही शरद पवार हैं जिन्होंने 2019 में अजीत पवार ने जब पहली बार बगावत करके भाजपा के नेता देवेंद्र फडणवीस के साथ मिलकर सरकार बनाई थी, जिसमें वह उप मुख्यमंत्री बने थे, 90 घंटे यह सरकार रही और उसके बाद जब अजीत पवार वापस आते हैं, सरकार हट जाती है, तब यही शरद पवार, जी हां ध्यान से देखिए, यही शरद पवार एक शब्द नहीं कहते, कोई सजा नहीं देते, बल्कि इनाम के तौर पर इसी अजीत पवार को उद्धव ठाकरे की सरकार में भी उप मुख्यमंत्री बनाते हैं। लिहाजा यह जो सब चल रहा है और पिछले जून से जो सार्वजनिक तौर पर अजीत पवार हॉबनॉबिंग करते हुए दिखाई दे रहे हैं भारतीय जनता पार्टी के साथ, उसमें यह मानना कि राजनीति का यह धुरंधर व्यक्ति भाप नहीं पाया, उसे पता नहीं चला कि इतने बड़े पैमाने पर उसके अपने विधायक छोड़कर यहां से वहां जा रहे हैं, यह मानना बहुत मुश्किल प्रतीत होता है। और साथ ही साथ हमें नहीं भूलना चाहिए इस तस्वीर को भी कि जब विपक्षी एकता की बात हो रही थी, जब कांग्रेस लगातार कॉरपोरेट लूट पर निशाना साधे हुए थी, उसमें शरद पवार मिलते हैं अडानी जी से, यह फोटो आता है। और देखिए किस तरह से क्रम चलता है कि अभी पटना में जो विपक्ष की मीटिंग हुई, विपक्षी गठबंधन तमाम सामने आए, उसमें यही प्रफुल्ल पटेल वहां मौजूद थे, सुप्रिया सुले वहां मौजूद थीं। यानी सारी की सारी चीजें एक साथ चल रही हैं। और अभी भी शरद पवार हों या फिर प्रफुल्ल पटेल और अजीत पवार का ग्रुप, यह सब इंतजार कर रहा है बहुत तसल्ली से कि दोबारा से खड़े होंगे और दोबारा से लड़ाई लड़ी जाएगी। इसमें शरद पवार पर सवाल उठना बहुत जरूरी है। इसी के साथ साथ एक और खास बात, यह सारा अभियान, ये तमाम ऑपरेशन चल रहे हैं, इनका मकसद सिर्फ और सिर्फ एक है कि भारतीय लोकतंत्र को विपक्षहीन कर दिया जाए। इसके लिए बहुत खास तौर तरीके अपनाए गए हैं। कहीं किसी राज्य में अगर जनता दूसरी सरकार को चुनती है, उनके लोगों को खरीद फरोख्त करके अपनी सरकार बनाना, और फिर महाराष्ट्र में हम सबके सामने है ही। लेकिन मामला सिर्फ यहीं तक नहीं है। महाराष्ट्र बहुत बड़ा संकेत दे रहा है जिस पर बात करना बेहद जरूरी है। इसी क्रम में यह भी समझना और याद रखना जरूरी है कि मोदी जी जब अमेरिका में उनसे पूछे गए इकलौते सवाल के जवाब में तेरह बार करीब लोकतंत्र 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 की दुहाई दे रहे थे, तब क्या आपने सोचा था कि देश में लोकतंत्र का इतना नया रूप आपको देखना पड़ेगा? महाराष्ट्र में ट्रिपल इंजन की सरकार है और मणिपुर में डबल इंजन की सरकार है। अब आप देखिए इन दोनों सरकारों के बीच जो कनेक्शन है, दोनों राज्यों की स्थिति के बीच जो कनेक्शन है, वह दरअसल हमें और आपको समझना, महसूस करना बहुत जरूरी है। इससे पहले कि हम मणिपुर जाएं, महाराष्ट्र को ध्यान से देखिए। महाराष्ट्र के इस नक्शे को देखिए आप। महाराष्ट्र पिछले कई महीनों से सुनियोजित ढंग से एक खास ढंग की हिंसा का शिकार बनाया जा रहा है। भड़काऊ भाषणों का दौर चल रहा है। मुसलमानों पर हमले के आह्वान हो रहे हैं, मुसलमानों पर हमले हो रहे हैं, उनकी हत्याएं हो रही हैं और इन हत्याओं में हत्यारों के पक्ष में खड़े होते हैं महाराष्ट्र के स्पीकर। वह कहते हैं कि गौरक्षकों पर बहुत संवेदनशील ढंग से काम करने की जरूरत है, उनके खिलाफ आप ऐसे ही मामले दर्ज ना करें। यह वह तब कहते हैं जब इसी महाराष्ट्र में तीन भारतीय नागरिकों की तकरीबन हत्या होती है, लिंचिंग होती है। और आप देखिए, ये जो तमाम वीडियोस, इनके स्क्रीनशॉट आपको दिखाई दे रहे हैं, ये सब महाराष्ट्र के अलग-अलग इलाकों से हैं, जहां पर हिंदू नौजवानों को मुसलमानों के खिलाफ उकसाने का काम चल रहा है। यह जो नफरती ब्रिगेड है, इसने जिस तरह से महाराष्ट्र को निशाने पर ले रखा है, इसका सीधा कनेक्शन महाराष्ट्र में जिस तरह से ऑपरेशन लोटस हुआ, जिस तरह से एनसीपी को भाजपा की झोली में बैठाया गया, उससे सीधा-सीधा कनेक्शन है। और अंत में बहुत जरूरी है कि जब महाराष्ट्र में ट्रिपल इंजन की सरकार बन रही है, तब मणिपुर की डबल इंजन की सरकार का भी हाल लिया जाए, क्योंकि इस बीच सारा ड्रामा हो चुका है। वहां के मुख्यमंत्री, भारतीय जनता पार्टी के मुख्यमंत्री पूरा ड्रामा कर चुके हैं इस्तीफा के, लेकिन स्थिति ग्राउंड पर कुछ भी बदली नहीं है। मौत और हिंसा का दौर खत्म होने का नाम नहीं ले रहा। इसी बीच National Federation of Indian Women की टीम मणिपुर दौरा करती है और एनी राजा आती हैं दिल्ली और बताती है कि किस तरह से राज्य में स्टेट स्पॉन्सर्ड हिंसा का दौर चल रहा है और सरकार मणिपुर में शांति के बजाय लगातार जो इथनिक वायलेंस है उसे बढ़ाने का काम कर रही है। कहीं से भी शांति की कोई राह नहीं। और दोस्तों, अंत में शायद हमें, आपको और भारत के मतदाताओं को यह सोचना जरूरी है कि 2024 और उससे पहले जो पांच राज्यों में चुनाव होने हैं, वहां भारतीय जनता पार्टी यह संदेश देना चाहती है कि आप वोट किसी को भी दीजिए, सरकार किसी की भी बनवाइए, अंततः खरीद फरोख्त करके या मिशन ईडी करके सरकार हम अपनी बना ही लेंगे। क्या यही है भारतीय राजनीति का संगोल युग? शुक्रिया।